एक application को बनाने के लिए डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है ये हम आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमें ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि एक application को बनाने के लिए डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती ही क्यों है, और अगर वो डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है तो कहाँ पड़ती है, क्यों application डेवलपमेंट कंपनीज आपसे आपके डिटेल्स, आपसे आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये सारे डिटेल, कैंसिल चेक, ये सब वो लोग क्यों लेते हैं, उनको क्या ज़रूरत है? अगर वो एक application को अगर coding ही करके बनाना है तो इन सब चीज़ों की क्या ज़रूरत पड़ रही है उनको कि वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपसे ले रहे हैं। ये बात आपको भी बहुत अच्छे से पता है कि हमारा नाम, मेल आईडी, हमारा नंबर, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। ये डेटा भी देना सही नहीं होता है किसी को भी, एक app, app development company नहीं कि किसी एक application को भी ये सारा डिटेल देना अगर ज़रूरी है तो दो, वैसे देने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, वरना आपको पता है नंबर देने के बाद हमें किस तरीके से कॉल्स आते हैं। अगर आपने कहीं एक नंबर फिल किया किसी लोन application में तो वो डेटा सेल करके फिर आपके पास इतने सारे कॉल्स आते हैं कि आप परेशान हो जाते हो। इसलिए नंबर, नेम, मेल आईडी बहुत ज़्यादा ज़रूरी डेटा रहता है। और ये जब डेटा हमें देने में इतनी हिचकिचाहट होती है, अगर तो आप नॉन टेक्निकल हो तो आप कहीं भी किसी को भी डेटा दे दोगे, आपको नहीं पता है कि वो उससे क्या करने वाला है, ठीक है। लेकिन अगर आप टेक्निकल हो, हालांकि टेक्निकल बनना चाहिए आपको, तो मैं आज इस वीडियो में आपको एक कंप्लीट बताऊंगा कि आपको क्यों डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है, मतलब app development कंपनी को क्यों आपको देना चाहिए और कहाँ पे देना चाहिए। मतलब हर जगह तो वैसे भी नहीं देना, मान के चलो अगर आप एक Template रेस्किन कर रहे हो, पेमेंट गेटवे वगैरह खुद आप डाल सकते हो, तो आपको देने की ज़रूरत नहीं है डॉक्यूमेंट्स वगैरह, ठीक है। सबसे पहले तो ये समझते हैं कि जब आप एक app development कंपनी के पास जाते हो तो वो स्टार्टिंग में आपसे क्या डॉक्यूमेंट्स एंड डिटेल लेते हैं और आपके पास क्या रेडी रहना चाहिए जब आप एक ऐप डेवलप कराने जा रहे हो, ठीक है। सबसे पहले आपके पास आपके application का नेम पहले से आपने डिसाइडेड करा होना चाहिए। सेकंड, आपके पास अपने application का लोगो पहले से रेडी होना चाहिए, ठीक है। थर्ड, आपके पास एक active fresh Gmail ID password होना चाहिए। और ये क्यों होना चाहिए? क्योंकि फ्रेश मैं इसलिए बोल रहा हूँ, आपने कोई भी मेल आईडी पासवर्ड दे दिया अपना पर्सनल जिसमें बहुत सारा डेटा है, वो देने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि वो उनके काम की है नहीं app development कंपनी की, बट फिर भी अपना पर्सनल आईडी, पर्सनल मेल, ये सब हम क्यों शेयर करें, ठीक है। इसलिए आपको एक नया मेल आईडी, एक fresh mail ID password create करो, क्योंकि वो मेल आईडी पासवर्ड बार बार ज़रूरत पड़ेगी, जब तक आपका application डेवलप होता रहेगा तब तक ज़रूरत पड़ेगी जो आपका ऐप डेवलप कर रहे हैं, ठीक है। तो स्टार्टिंग के फेस में जब आप एकदम, जब आपका application आपने जस्ट एडवांस पेमेंट किया, उस टाइम ये तीन चीज़ की जरूरत पड़ती है: application का नेम, application का लोगो, एक active Gmail ID password starting में, ठीक है। अब डॉक्यूमेंट की जरूरत कहाँ पड़ेगी? अगर तो आपका application बिल्कुल फ्री application, आप फ्री में कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हो, आप यूजर का डेटा नहीं ले रहे हो, है ना, कोई आपका पेमेंट सिस्टम नहीं अगर आपकी application है, तो आपको डॉक्यूमेंट देने की जरूरत नहीं है किसी भी app development कंपनी को। क्यों फालतू में आप डॉक्यूमेंट दे रहे हो? आपको भी पता है कि हमारा कितना इंपॉर्टेंट document Aadhaar card, PAN card, ये क्यों देना उनको, कैंसिल चेक वगैरह ये नहीं देना है, ठीक है। अगर आपके application में पेमेंट गेटवे है, यानी कि आप पैसे की लेन देन कर रहे हो अपने application में, उस समय ज़रूरत पड़ती है पेमेंट गेटवे को एक्टिवेट करने के लिए। यानी कि अगर आपने रोजर पे का पेमेंट गेटवे डाला, पे यू मनी का डाला, सी सी एवेन्यू का डाल दिया, मतलब जो भी पेमेंट गेटवेज है वो उसको एक्टिवेट करने के लिए आपको डॉक्यूमेंट देना पड़ता है डेवलपमेंट कंपनी को। मैं तो बोलूँगा मत दो, आप अगर खुद से कर सकते हो, पेमेंट गेटवे अकाउंट खुद से बना सकते हो तो खुद से बनाओ, क्यों अपना डॉक्यूमेंट किसी को देना, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट की ज़रूरत इसलिए पड़ती है, ठीक है। पेमेंट गेटवे आपके एप्लीकेशन में जो पेमेंट गेटवे डाला जाता है, किस केसेस में इसलिए भी पड़ती है, मान के चलो अगर आपका फ्रेश प्रोजेक्ट है और आप चाहते हो कि डेवलपमेंट कंपनी के साथ मेरा एक एग्रीमेंट हो, एनडीए साइन करूँ, नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट, कि मेरा जो प्रोजेक्ट का जो भी मेरा जो थिंकिंग है, जो मेरा एक फ्रेश नया प्रोजेक्ट है उसका जो फ्यूचर है या फिर प्रोजेक्ट के बारे में किसी से भी डिस्कस ना किया जाए, उस कंडीशन में अगर आप एक एग्रीमेंट रेडी कर रहे हो तो कंपनी का भी डॉक्यूमेंट लगता है, आपका भी डॉक्यूमेंट लगता है उस टाइम पे, ठीक है। अगर आप एग्रीमेंट कर रहे हो तो Template बेस्ड application है, छोटा मोटा application है तो वहां जरूरत नहीं पड़ेगी। ज़्यादातर application में डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है पेमेंट गेटवेज के लिए, ठीक है, मोस्टली, ठीक है। एक चीज़ और है, सम टाइम ऐसा होता है कि एपीआईज वगैरह कहीं से बाय करनी है, वहाँ पे कभी-कभी देना पड़ जाता है। अगर आपका बैटिंग से रिलेटेड अगर आपका है आपका application, उस कंडीशन में भी देना पड़ जाता है डॉक्यूमेंट्स वगैरह, ठीक है। तो वो भी एपीआई वगैरह बाय करना है, यानी कि जहाँ पे पैसे का वहाँ पे भी लेन देन हो रहा है ऑब्वियसली, इसलिए वहाँ पे डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ जाती है कभी कभार। ऐसे हर टाइम एपीआई पे जरूरत नहीं पड़ती, एपीआई तो ऑब्वियसली आपके डेवलपर्स ही बनाएंगे, लेकिन कभी जब थर्ड पार्टी एपीआई जब हम इनपुट करते हैं application में तब ज़रूरत पड़ती है। और यही, और कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है ये बता देता हूँ। पेमेंट गेटवे में आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड, आपका कैंसिल चेक, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है। इससे ज़्यादा वो कुछ मांगेंगे नहीं, अगर इससे ज़्यादा कुछ मांग रहे हैं मतलब कुछ कंडीशंस होंगी फिर आपके application में, अदरवाइज इतना इनफ है। स्टार्टिंग में जैसे मैंने आपको बताया, application का नेम, application का लोगो, एक फ्रेश जीमेल आईडी, पासवर्ड आपको रेडी रखना है। बाद में पेमेंट गेटवे इंप्लीमेंट करते टाइम ये तीन डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं। अगर आप एग्रीमेंट करा रहे हो तो ठीक है, उस टाइम भी आपको ये डॉक्यूमेंट लग सकते हैं। वैसे डॉक्यूमेंट्स की नॉलेज रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि डेटा हमारा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और किसी के भी किसी गलत हाथों में पड़ गया तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो सकती है। वैसे ये वीडियो आपको कैसा लगा, इस बात पे आपकी क्या राय है? राय तो ऑब्वियसली अच्छी होगी क्योंकि मैंने सही नॉलेज दी है। और अगर आपके कोई फ्रेंड्स application डेवलप करने जा रहे हैं, उनको डॉक्यूमेंट की जानकारी नहीं है या फिर वो नॉन टेक्निकल हैं, तो उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर करना। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।